Hello everyone, welcome to our channel. अभी हाल ही में एनटीए की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुई है जिसको लेकर के स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहे हैं कि क्या उनका एग्ज़ाम मार्च एंड अप्रैल में होने वाला है। तो देखिए, पहली चीज़ तो मैं बता दूं कि ऐसा कुछ अभी ऑफिशियली नहीं आ, हुआ है, क्योंकि अगर मार्च एंड अप्रैल में एग्ज़ाम होना है तो थोड़ा सा आप लोग सोचिए, माइंड लगाइए कि अब तक आपके फॉर्म फिलअप होना शुरू हो चुके होते। अब ऐसा तो नहीं है कि अचानक से वो लोग डेट निकाल देंगे और अचानक से आ, सारा कुछ करवा देंगे। प्रोसेस होता है, टाइम लगता है। तो पॉजिटिव पॉइंट देखिए कि अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, तो बिल्कुल भी घबराने की, बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो हो गया कि आपको बिल्कुल हर सिचुएशन में पॉजिटिव रहना है। सेकेंड चीज़, अब हम बात करते हैं कि अगर हमारा एग्ज़ाम होने भी वाला है, फर्स्टली तो अभी मार्च अप्रैल में नहीं होने वाला है, लेकिन जब भी होगा तो आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है, क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटजी आपको अपनानी है, उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। एग्ज़ाम कोई भी हो, अगर आपको ये पता चल जाए कि जो एग्ज़ामिनर है वो आपसे क्या चाहता है, उस एग्ज़ाम की आपसे क्या नीड्स हैं, तो आप उस एग्ज़ाम को ईज़िली क्रैक कर पाएंगे। अगर हम बात करें N T A U G C NET की, तो N T A U G C NET crack करने वाले जितने भी स्टूडेंट्स से मेरी बात हुई है और जो भी अदर टीचर हैं जो इस फील्ड में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अगर आप उनकी बातों को ध्यान से सुनेंगे तो आपको एक चीज़ पता चलती है कि जो N T A U G C NET है ये स्टूडेंट्स से चाहता है कि उनके अंदर एक खुद की विश्लेषणात्मक सोच हो, उनके अंदर खुद की एनालिटिकल पावर हो। अगर इस चीज़ को आप लोग अपने अंदर ले आते हैं तो आपका एग्ज़ाम बहुत ही आसान हो जाएगा आपको क्रैक करना। तो देखिए, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कुछ प्रॉमिस लेना चाहूँगी। आप लोग प्रॉमिस करिए कि जो चीज़ें मैं आज बताने वाली हूँ ये चीज़ आप लोग खुद से करोगे, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि स्टूडेंट बहुत ज़्यादा डिपेंड होते जा रहे हैं, चाहे वो टीचर्स पे हो या क्लासरूम में हो, अपने सीनियर से या किसी से भी, आप लोग दूसरे पे डिपेंड बहुत ज़्यादा होते जा रहे हो और ये चीज़ बहुत ज़्यादा घातक है आपके लिए। इन फ्यूचर अगर आप एक लॉन्ग टर्म में देखो तो बहुत ही ज़्यादा घातक चीज़ है। तो इस चीज़ को आप नहीं करेंगे, जो भी चीज़ें मैं बताने वाली हूँ इन चीज़ों को आप ईमानदारी से फॉलो करेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं कुछ पॉइंट्स की या स्ट्रेटजी की कि आने वाले एग्ज़ाम में आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो कुछ कुछ पॉइंट हैं। पॉइंट नंबर वन, आपको सबसे पहला काम ये करना है कि आपको अपना सिलेबस प्रिंट आउट करवा लेना है या उसको नोट कर लेना है।
देन उसके बाद आपको उसको दो मेजर पार्ट में डिवाइड करना है। फर्स्ट पार्ट जो होगा आपका, आपको उसमें आइडेंटिफाई करना है सिलेबस का एक पार्ट जो कि स्टैटिक होता है और दूसरा पार्ट जो कि होता है dynamic. Static and dynamic part. Static part का मतलब हुआ वो पोर्शन जो कि जिसमें ज़्यादा चेंजेबल नहीं होता है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ sociology की, तो sociology में जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, जैसे यूनिट वन है, यूनिट टू है, यूनिट थर्ड है, कहीं ना कहीं unit fourth, unit seven and eight के भी कुछ कुछ टॉपिक, यूनिट टेन में कुछ कुछ टॉपिक हैं, और ऐसे ही जो जो टॉपिक जिनमें चेंजेस नहीं हो सकते हैं या जिनमें न्यू न्यू चीज़ें अभी कम ऐड हो रही हैं, वो कहलाएगा आपका स्टैटिक पार्ट। और वही आपका होगा एक मेजर पार्ट जो कि आपको एक अच्छा स्कोर दिला सकता है। क्योंकि डायनेमिक पार्ट में आप कितना भी ज़्यादा पढ़ लो बट उसमें कुछ कुछ चीज़ें छूट ही जाती हैं। तो आपको स्टार्ट करना है स्टैटिक पोर्शन से, आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन-कौन से टॉपिक हैं जो कि स्टैटिक पोर्शन में आते हैं और आपको वहाँ से अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है। फिर चाहे वो पेपर वन हो या फिर पेपर टू हो, पेपर वन में भी ऐसे बहुत सारा पोर्शन है जो कि स्टैटिक है और जो करंट में आता है वो डायनेमिक पोर्शन में आ जाएगा। तो आपको स्टार्ट करना है स्टैटिक पोर्शन से, देन आपको उसमें हंड्रेड परसेंट देना है अपना कि जो वो टॉपिक्स हैं उनमें कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आपके वो क्वेश्चंस गलत नहीं होना चाहिए। हंड्रेड परसेंट वहाँ से आपका कोई भी क्वेश्चन आए तो वो आपका सही ही होना चाहिए। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। इसके लिए आपके जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं वो सारी की सारी क्लियर होनी चाहिए और जो भी बुक्स मैंने इन यूनिट से रिलेटेड बताई हैं या फिर पेपर वन में जिस भी टीचर को आप फॉलो करते हो उन्होंने जो जो चीज़ें बताई हैं वो सारा का सारा आपको स्टैटिक पोर्शन में एक बहुत अच्छे तरीके से कर लेना है। फिर आते हैं हमारा जो डायनेमिक पोर्शन है उसको कैसे प्रिपेयर करना है। तो उसके लिए आप उसको डेली वन आवर का टाइम दीजिए, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक होते हैं जो आप एक दिन में नहीं कर सकते, सिंपल सी बात है। डेली थोड़ा सा टाइम निकालिए, जो करंट न्यूज़ होती है जो कि सोसाइटी से रिलेटेड हैं या जो higher education से रिलेटेड हैं, जो भी आपके सिलेबस से रिलेटेड न्यूज़ हैं उनको थोड़ा सा देखना शुरू करिए और जो आपका डायनेमिक पोर्शन है वो बहुत ही ईजीली अच्छे तरीके से कवर अप हो जाएगा। तो फर्स्टली आपको अपना जो स्टैटिक पोर्शन है उसको स्ट्रॉन्ग करना है, उसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। उसको अगर आपने कर लिया तो सेवेंटी परसेंट आपका लगभग कवर अप हो जाएगा। फिर थर्टी परसेंट बचता है जिसको कि आपको डेली वन आवर का टाइम देना है और फिर उसको अच्छे तरीके से कवर अप कर लेना है। तो ये तो हो गया आपका सिलेबस कवर। अब जब सिलेबस एक मंथ में आपने कवर अप कर लिया, देन आपको क्या करना है, आपको आता है second point, question solve and question practice. तो कितना भी पढ़ लो, अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, आप रिवीजन नहीं कर रहे हो, ये दोनों पॉइंट अगर आप स्किप कर रहे हो तो आपका एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा। तो सेकेंड पॉइंट आता है आपका कि आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कहाँ से करो। तो इसके लिए सबसे बेस्ट सोर्स होता है previous year questions. Previous year questions को आप इसकी बुक भी ले सकते हो, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, किसी भी वेबसाइट से आप इनको सॉल्व कर सकते हो। इनको इतना ज़्यादा इनको अच्छे से सॉल्व करो कि बिल्कुल वो आपके माइंड में चीज़ें आ जानी चाहिए और सिर्फ रटना नहीं है, इनको भी एनालिसिस करते हुए सॉल्व करना। मैं हमेशा बोलती हूँ क्वेश्चन को एनालिसिस करते हुए सॉल्व करो कि क्वेश्चन में एक्चुअल में क्या पूछ रहा है, उसकी लैंग्वेज को तोड़ तोड़ के उसकी लैंग्वेज को समझने की कोशिश करो कि क्या पूछ रहा है। आपके अंदर एक बार एनालिटिकल पावर आ गई तो कोई भी क्वेश्चन आपको टफ नहीं लगेगा। तो क्वेश्चन को, उसकी लैंग्वेज को तोड़ करके, उसको समझ करके, उसमें जो कोई न्यू ऑप्शन मिल रहा है उसको भी सर्च करिए, वो कीवर्ड को सर्च करिए और उनके भी नोट्स बनाते चलिए। तो एक तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, दूसरा आपको कोई भी प्रैक्टिस सीरीज ज्वाइन कर सकते हो जहां पर आपको न्यू क्वेश्चंस मिल जाएं, तो उनसे भी आपकी एक प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे तरीके से हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अभी जो हमारा प्रैक्टिस सीरीज बैच चल रहा है वहाँ पर भी आपको बहुत सारे न्यू न्यू क्वेश्चंस मिल जाते हैं। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो। थर्ड पॉइंट आता है रिवीजन का। तो आपको रिवीजन का शेड्यूल बनाना है, एक तो डेली और दूसरा वीकली। तो डेली आपको या तो आप मॉर्निंग या फिर इवनिंग, आपको जो भी टाइम सुटेबल लगे, तो या तो सोने से पहले या सोने सोकर जो उठने से मतलब मॉर्निंग में, तो उतने टाइम पे आप एक घंटा रिवीजन का अपने आप को दो और जो भी आप पूरा दिन में पढ़ते हो वो सारी की सारी चीज़ें रिवाइज करते जाओ। साथ साथ में वीकली वीकली यानी संडे को आप पूरा दिन रिवीजन का रख सकते हो कि जो भी मैंने वीक में पढ़ा है वो संडे को मैं रिवाइज़ करूँगा या रिवाइज़ करूँगी। तो इस तरीके से आपको तीनों चीज़ें कवर अप करनी है। एक तो आपको सिलेबस कवर करना है, सेकेंड पॉइंट है आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है और थर्ड पॉइंट है आपको रिवीजन करना है। तो अगर ये सारी चीज़ें आप करते हो तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि आपका एग्ज़ाम क्रैक होगा और बहुत ही अच्छा स्कोर आप कर पाओगे। टाइम कम है तो थोड़ा सा चूज़ी हो करके आपको पढ़ना है, क्योंकि जब आप ऑनलाइन ओपन करते हो तो आपको बहुत सारी सेलेक्टिवली वीडियोस मिल जाती हैं, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा चूज़ करके पढ़ना है कि कौन-कौन सा हमारे सिलेबस से मैच करता है, कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट है। बेटर सजेशन ये दूंगी मैं कि एक टॉपिक या एक सब्जेक्ट के लिए एक या दो टीचर को ही फॉलो करिए, इससे ज़्यादा को नहीं। तो इससे आपका टाइम सेव हो जाएगा और आपका जो माइंड है वो इधर-उधर डाइवर्ट नहीं होगा, इधर-उधर भागेगा नहीं।
तो इन सारे पॉइंट को ध्यान में रखते हुए अब आपको नेक्स्ट काम क्या करना है, अपना एक टाइम टेबल बनाना है। आप जितना भी टाइम निकाल पा रहे हो कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा टाइम निकालिए, क्योंकि टाइम कम है। जब दो तीन मंथ ही बचते हैं तो आपको जितना ज़्यादा आप टाइम दे पाओ बेटर रहेगा। तो एक अच्छा सा टाइम टेबल बनाइए अपने अकॉर्डिंग, क्योंकि टाइम टेबल मैं बताऊंगी तो वो मेरे अकॉर्डिंग होगा। टाइम टेबल हमेशा आपको खुद की प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग बनाना चाहिए। तो एक अच्छा सा टाइम टेबल बनाओ, कोशिश करो कि मैक्सिमम टेन टू ट्वेल्व आवर इतना टाइम रखना चाहिए और मिनिमम सिक्स आवर, कम से कम छः घंटे। और ज़्यादा तो खैर मैंने बता दिया दस बारह, बाकी आपकी अपनी प्रेफरेंस है, आप इससे ज़्यादा कर सकते हो तो भी आ, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है कि आप इससे ज़्यादा भी कर रहे हो। बट जो मेरी कैपेसिटी थी मैं इतना रखती थी। और सबसे बड़ा पॉइंट कि कंटिन्यूटी को बना के रखना है। अगर आप छः घंटे भी रखते हो तो छः घंटे डेली पढ़ो। ऐसा मत करना कि एक दिन हमने बारह घंटे पढ़ लिया, सोलह घंटे पढ़ लिया और दूसरे दिन हम दो घंटे भी नहीं पढ़ रहे हैं। तो इस चीज़ को मत करना, कंटिन्यूटी को बना के रखना और ऐसे ही अपने प्रिपरेशन को अच्छे से करते हुए चलना। बाकी आपके कोई सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जिससे कि बाकी सारे स्टूडेंट जो भी हैं उनकी भी हेल्प हो सके। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.